Ashish Bhargava हमारे सीनियर लीगल एडिटर मौजूद हैं, उनके पास चलते हैं। आशीष, विपक्ष लगातार यह मुद्दा उठाता रहा है कि सरकार की जो सेंट्रल एजेंसियां हैं उन्हें भले ही न्यूट्रल कहा जाए, निष्पक्ष कहा जाए, लेकिन उनका आरोप है कि सरकार उसका इस्तेमाल विपक्ष के नेताओं और पार्टियों के खिलाफ कर रही है। ये चौदह जो पार्टियां पहुंची हैं, क्या हुआ आज कोर्ट में, जरा विस्तार से बताइए। शिकायत क्या है, चाहते क्या हैं, कोर्ट ने क्या कहा?
जी देखिए, काफी अहम ऐसे मोड़ पर जहां पर संसद से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक विपक्ष एकजुट हो गया है और वो एक लड़ाई लड़ रहा है केंद्र सरकार के खिलाफ। आ, तो यहां पर चौदह पॉलिटिकल पार्टी हैं जिसमें कांग्रेस पार्टी शामिल है, आम आदमी पार्टी शामिल है, B R S, D M K, Shiv Sena Uddhav Thackeray group, ये तमाम लोग शामिल हैं। और ये मांग ये कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में कि केंद्र सरकार जो है वो ई डी और सी बी आई जैसी जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है, राजनीतिक विरोधियों को गिरफ्तार करने के लिए इन एजेंसियों का इस्तेमाल किया जा रहा है। अभिषेक मनु सिंघवी जो अपीयर हुए थे इन पार्टियों की तरफ से, पिटीशन की तरफ से, उन्होंने चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को कहा कि हम मांग कर रहे हैं कि मामले पर जल्द सुनवाई हो। उन्होंने ये भी कहा कि दो हज़ार चौदह के बाद यानी मोदी सरकार बनने के बाद ऐसे मामले ज़्यादा बढ़ गए हैं, जबकि साढ़े चार परसेंट के करीब सजा की दर है सिर्फ, और ऐसे में इस मामले को जरूर सुना जाए। वो लोग एक गाइडलाइन मांग रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से जांच एजेंसियों के लिए, खासतौर पर अदालतों के लिए भी, कि प्री अरेस्ट यानी गिरफ्तारी से पहले और गिरफ्तारी के बाद यानी रिमांड पर किस तरह की गाइडलाइन हो, किस तरह आगे बढ़ा जाए, ये तमाम चीजें सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश जारी करे, गाइडलाइन जारी करे। सुप्रीम कोर्ट इस मामले की सुनवाई को तैयार हो गया है। पांच अप्रैल को एक अहम सुनवाई इस मुद्दे पर होगी, लेकिन काफी अहम ऐसे मोड़ पर जहां पर लगातार हम देख रहे हैं कि जो विपक्षी दलों के नेता हैं वो किसी न किसी केस में सी बी आई, ई डी द्वारा गिरफ्तार किए गए हैं या कार्रवाई उनके खिलाफ चल रही है, और ऐसे में विपक्षी दल हमेशा से आवाज उठाते रहे हैं, इन आरोपों को बेबुनियाद बताते रहे हैं, राजनीतिक बदले की साजिश बताते रहे हैं। लेकिन अब ये मामला काफी अहम हो गया है ऐसे मोड़ पर जहां पर खुद देश की सबसे बड़ी अदालत पांच अप्रैल को इस मामले की सुनवाई करेगी। अदालत बहुत बार बहुत सारी गाइडलाइन जारी कर चुकी है, सी आर पी सी के प्रावधान भी हैं, पी एम एल ए के प्रावधान भी हैं, लेकिन जो आरोप विपक्षी पार्टियां लगा रही हैं कम से कम वो उनको सुनने भी पड़ेंगे और उसमें कोई ना कोई ऐसा कदम भी उठाना पड़ेगा कि किसी को ये ना लगे कि जो कार्रवाई ई डी और सी बी आई जैसी एजेंसियां कर रही हैं वो कोई बदले की भावना है या फिर जानबूझकर दुरुपयोग अपनी शक्तियों का वो एजेंसियां कर रही हैं।
जी
जी
आशीष, विपक्ष का यह भी कहना है कि अगर आंकड़े उठाए जाएं पिछले आठ नौ साल में, तो जिन एजेंसियों ने यह जो कार्रवाई की उसमें पंचानवे फीसद कार्रवाई उन नेताओं पे की गई है जो सत्ता पक्ष से नहीं है।
जी बिल्कुल, देखिए ये ये एक बड़ी बात है, विपक्षी पार्टियां ये हमेशा से कहती आई हैं, वो ये भी आ, कह, कहती रही हैं कि जब कोई विपक्षी दल का नेता जिसके खिलाफ केस होता है वो बीजेपी में शामिल होता है तो फिर उस पर केस नहीं चलते, आगे एजेंसियां कोई कार्रवाई नहीं करती। लेकिन यहाँ पर क्योंकि ये सिर्फ बात कहना, ये क्योंकि अदालत का मामला है और अदालत में फैक्ट दिए जाते हैं, आप फैक्ट दीजिए किस केस में गिरफ्तारी हुई, उसके वे सबूत क्या हैं, ये तमाम चीजें हैं, एक लंबी चौड़ी कानूनी प्रक्रिया है।
जी
लेकिन जो विपक्षी पार्टी सवाल उठा रही हैं, विपक्ष पार्टियां सवाल उठा रही हैं, कहीं ना कहीं वो जवाब सारे केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट के सामने देने पड़ेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जब ऐसे मामलों में दखल देता है तो निश्चित तौर पर समझिए कि ऐसे मामलों में कुछ ना कुछ निकल कर जरूर आता है। जी।
शुक्रिया आशीष इस पूरे मामले पर रोशनी डालने के लिए। तो पांच अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट करेगा सुनवाई। चौदह पार्टियां सुप्रीम कोर्ट पहुंची हैं सेंट्रल एजेंसीज के दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए।